हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल जस्ट नॉलेज पर। मैं हूं कुमार विनय और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे चक्रवात के बारे में। आज का हमारा यह वीडियो वर्ल्ड क्लाइमेटोलॉजी यानी कि जलवायु विज्ञान में भाग तेरह होगा, जिसमें हम लोगों को पढ़ना है चक्रवात के बारे में। देखिए, आज का यह वीडियो मैं शुरू करूं उससे पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी राय लेना चाहता हूं। मैं सोच रहा था कि जैसे जैसे हम लोग क्लाइमेटोलॉजी इसको समाप्त करेंगे उसके तुरंत बाद हम लोग इंडियन जलवायु यानी कि भारतीय जलवायु का अध्ययन कर लें, क्योंकि बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो हमने अभी तक पढ़े हैं, जो हमने अभी तक सीखा है इस चैप्टर में, वही सब चीज़ें हमको आगे चल के अप्लाई करनी पड़ेंगी भारत की जलवायु में। ठीक है, तो अगर आप लोग चाहें तो इसके बाद हम लोग तुरंत भारत की जलवायु के बारे में पढ़ लेंगे। वैसे आप लोग जैसा राय देंगे वैसा मैं करूँगा। फिलहाल आज की वीडियो में हमें चक्रवात के बारे में पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं आखिर में चक्रवात होता क्या है। तो चक्रवात निम्न वायुदाब का केंद्र होता है। ठीक है, मीन्स इस तरह से एक कोई रीजन होता है जहां पर क्या होता है, लो प्रेशर जोन। ठीक है, वहां पर निम्न वायुदाब होता है, इसीलिए इसे निम्न वायुदाब के केंद्र को हम लोग चक्रवात का नाम देते हैं। इसके चारों तरफ समकेंद्रीय वायुदाब रेखाएं बाहर की तरफ वायुदाब में वृद्धि होती है। इसका मतलब क्या हुआ, मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी पर जो इस तरह से ऐसे रेखाएं पाई जाती हैं जो दाब को रिप्रेजेंट करती हैं, यानी कि प्रेशर को रिप्रेजेंट करती हैं, प्रदर्शित करती हैं। इन रेखाओं की खास बात क्या होती है, ये रेखाएं बताती हैं हमें कि पृथ्वी के ऐसे स्थानों के बारे में जहाँ का वायुदाब समान होता है। मीन्स अगर यहाँ का वायुदाब जो है वही यहाँ का होगा, वही यहाँ का होगा, वही यहाँ का होगा। ठीक है, तो इन्हीं रेखाओं को हम लोग कहते हैं समदाब रेखाएं। ठीक, अब कुछ रेखाएं ऐसी होती हैं जो इस तरह से क्लोज्ड शेप में होती हैं। ठीक है, क्लोज्ड शेप में होती हैं। तो वही बताया गया है कि हमारे पृथ्वी पर चारों तरफ समकेंद्रीय वायुदाब रेखाएं होती हैं। ठीक, बीच में ऐसे हमारा क्या हुआ, लो प्रेशर जोन, और इसके चारों तरफ इस तरह से ऐसे समदाब रेखाएं होती हैं। ठीक है, और बाहर की तरफ वायुदाब में वृद्धि होगी। मीन्स अगर बीच में लो प्रेशर जोन है तो बाहर की तरफ जैसे जैसे हम लोग मूव करते जाएंगे वैसे वैसे जो हमारा प्रेशर है यानी कि वायुदाब है वो बढ़ता हुआ जाएगा। एक बात ध्यान रखिए कि अगर बीच में लो प्रेशर जोन होता है तो मैंने आपको क्या बताया था कि हवाएं जो होती हैं वो हमेशा high pressure to low pressure move करती हैं, यानी कि उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ मूव करती हैं। तो यहाँ भी हवाएं हमारे सेंटर की तरफ ऐसे मूव करेंगी, यानी ये जो हमारा सर्कल है, अगर इसको हम पूरा एक सर्कल मान लें तो परिधि से केंद्र की तरफ मूव करती हैं, यानी कि सरकमफ्रेंस से सेंटर की तरफ ये हवाएं मूव करती हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने चक्रवात के बारे में समझ लिया होगा कि चक्रवात निम्न वायुदाब के केंद्र होते हैं जिनमें चारों तरफ समकेंद्रीय वायुदाब रेखाएं पाई जाती हैं। उसके अलावा जैसे जैसे हम इससे बाहर जाते हैं वायुदाब में वृद्धि होती है, ठीक है। अब दिशा की बात करें तो जो दिशा होती है ये उत्तरी गोलार्ध में चक्रवातों की जो दिशा होती है ये एंटी क्लॉकवाइज होती है, यानी कि घड़ी के सुइयों के विपरीत होती है हमारे नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में। उसके अलावा अगर हम मूव करें दक्षिणी गोलार्ध यानी कि सदर्न हेमिस्फेयर, तो वहाँ पर ये क्लॉकवाइज यानी कि घड़ी के सुइयों के दिशा में इनकी गति होती है, ठीक है। आई थिंक आपको चक्रवात के बारे में इतनी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। बात करते हैं इसके आकार यानी कि शेप की, तो ये गोलाकार, अंडाकार, जियोइड शेप में वी लेटर के समान, जैसे हमारा बी अक्षर होता है उसके समान इनका शेप अलग-अलग परिस्थितियों में होता है, ठीक है। तो ये थी कुछ बेसिक सी डिटेल चक्रवात के बारे में। अब चक्रवात को क्लासिफाइड किया जाता है दो भागों में। पहला हमारा है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात यानी कि Temperate Cyclones, और दूसरा हमारा होता है उष्ण कटिबंधीय चक्रवात यानी कि Tropical Cyclones. तो हमें बात करनी है पहले शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है Temperate Cyclones यानी कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। तो आप लोगों को इतना तो आइडिया लग गया होगा कि यह जो चक्रवात है यह टेम्परेट रीजन में पाया जाता है, ठीक है। जैसे हमारा Tropical Cyclones हुआ तो वो हमारे ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है, ठीक है। उसी के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है। तो हम लोग पहले चलिए जानते हैं कि इनका निर्माण कैसे हुआ है, आखिर में इनका फॉर्मेशन कैसे हुआ है, ठीक है। तो फॉर्मेशन की बात करें तो मध्य अक्षांशों पर दो विपरीत स्वभाव वाली ठंडी तथा उष्णार्ध हवाओं के मिलन से, ठीक है। जब हमारा मध्य अक्षांश होता है, मीन्स जैसे मैंने आपको बताया कि ये हमारी अगर हो गई इक्वेटर लाइन यानी कि भूमध्य रेखा, ये हमारा हो गया नॉर्थ पोल, ये हमारा हो गया साउथ पोल। तो मध्य अक्षांश, मध्य अक्षांश का होगा जीरो से नाइन्टी के बीच का जो रीजन है, ठीक। मीन जीरो से नाइन्टी के बीच के रीजन को हम लोग कहते हैं मध्य अक्षांश। यहाँ पर क्या होता है, हमारे ध्रुवों से आती हैं ठंडी हवाएं और हमारे इक्वेटर से यानी कि भूमध्य रेखा से चलती हैं गर्म हवाएं। दोनों हवाएं चल के जहाँ पर मिलती हैं वहीं पर निर्माण होता है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों का, ठीक। तो वही बताया गया है जो रीजन जहाँ पर इनका निर्माण होता है वो होता है thirty five degree to sixty five degree अक्षांशों के बीच में, ठीक है। Thirty five degree to sixty five degree latitude के बीच में इनका निर्माण होता है दोनों गोलार्धों में। मीन्स यहाँ पर उत्तरी गोलार्ध में भी ये फॉर्म होते हैं और दक्षिणी गोलार्ध में भी इनका फॉर्मेशन होता है। अब हम लोग जानते हैं कि आखिर में मौसम पर इनका इफेक्ट क्या पड़ता है, किस तरह से ये मौसम को इफेक्ट करते हैं। तो जब इनका आगमन होता है, जिस रीजन में Temperate Cyclones यानी कि शीतोष्ण कटिबंध का आक्रमण होता है, वहाँ पर वायु का वेग कम हो जाता है, यानी कि velocity of air is low, वायु दाब में पतन होता है यानी लैप्स इन एयर प्रेशर। सूर्य तथा चंद्रमा के चारों तरफ प्रभामंडल क्या होता है? सूर्य तथा चंद्रमा के चारों तरफ प्रभामंडल का निर्माण हो जाता है। अब प्रभामंडल, जैसे कि मैंने आपको बताया कि क्यों निर्माण होता है, इसके पीछे का रीजन है पच्छाब स्तरीय बादलों के कारण। जो हमने पच्छाब स्तरीय बादलों के बारे में पढ़ा था, वही होता है कि जहाँ पर इस तरह से दो गर्म वायु राशियाँ मिलती हैं तो वहाँ पर कुछ धुंध या कोहरा टाइप का हो जाता है। इसी के कारण सूर्य तथा चंद्रमा के चारों तरफ प्रभामंडल मीन्स एक अलग से तेज दिखाई देता है, ठीक है। तो वो उसका निर्माण इसी के कारण होता है, ठीक है, पच्छाब स्तरीय बादलों के कारण। और जब दो वायु राशियाँ मिलती हैं, मैंने आपको बताया था कि जब सडन मूवमेंट होता है, एयर जब हमारी हॉट एयर बहुत तेज़ी के साथ में ऊपर की तरफ मूव करती है, तो उसी से निर्माण होता है थंडर स्टॉर्म, यानी कि तड़ित झंझा का। तो इस कंडीशन में तड़ित झंझा का भी निर्माण होता है जब इस तरह की स्थिति आती है, ठीक है। तो मौसम पे क्या इफेक्ट पड़ता है इसके बारे में तो आप लोगों ने समझ लिया होगा। अब चलिए हम लोग आगे मूव करते हैं और बात करते हैं शीतोष्ण चक्रवात की उत्पत्ति के बारे में कि आखिर में कैसे इसकी उत्पत्ति होती है। तो आज के समय में, यानी कि अगर हम प्रेजेंट कंडीशन की बात करें तो अभी तक किसी भी वैज्ञानिक ने या किसी भी सिद्धांत के द्वारा यह अस्थायी रूप से नहीं बताया गया है या कम्प्लीटली एक्सप्लेन नहीं किया जा सका है कि आखिर में कैसे इनकी उत्पत्ति होती है, जो शीतोष्ण चक्रवात होते हैं इनकी उत्पत्ति कैसे होती है। हालाँकि बहुत सारे लोगों ने अपनी अलग-अलग राय रखी है इसके बारे में, जिनमें से जो प्रमुख दो हैं उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। बाकी आप लोग चाहें तो अन्य जगहों से देख सकते हैं या पढ़ सकते हैं, लेकिन इतना मान के चलिए कि इनके बारे में अभी कोई सटीक जानकारी नहीं दी जा सकी है, ठीक है, कि क्यों इनका निर्माण या कैसे इनकी उत्पत्ति होती है। अब जो फिट्जरॉय महोदय हैं, इन्होंने क्या बताया, इन्होंने बताया कि जब दो विरोधी गुण वाली वायु राशियों का अभिसरण होता है यानी कि कन्वर्जेंस होता है, तो उसके परिणाम स्वरूप इनका निर्माण होता है। अब विरोधी गुण से तात्पर्य यहाँ पर है कि जैसे तापमान में उनके अंतर हो, वायुदाब में अंतर हो, घनत्व में अंतर हो, किस दिशा में वो बह रही हैं, उनमें किस तरह की ह्यूमिडिटी है, इस तरीके से जो अंतर डिफरेंशिएट किया जाता है उसके कारण जब इनका कन्वर्जेंस होता है तो उससे निर्माण होता है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के बारे में, ठीक है। हालाँकि सबसे पहले इन्होंने इसके बारे में बताया था, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा मान्य सिद्धांत है। उसके बाद में आया सा और लैम्पार्ड। सा और लैम्पार्ड ने इसके बारे में एक सिद्धांत और प्रतिपादन किया। उन्होंने बताया कि जब चारों तरफ से आने वाली हवाएँ का अभिसरण होता है, मीन्स इधर से भी हवाएँ, इधर से भी आए, इधर से भी आए, इधर से, अगर आके इस रीजन में इनका अभिसरण हो रहा है, इस रीजन में ये कन्वर्ज हो रही हैं, तो इससे निर्माण होगा शीतोष्ण चक्रवात का, ठीक है। इससे क्या निर्माण होगा? शीतोष्ण चक्रवात का।
तो ये चीज़ें हम लोगों ने जान ली कि इनकी उत्पत्ति के बारे में ध्यान रखिएगा, कोई हमारे पास सटीक अभी तक जानकारी उपलब्ध नहीं है। मीन्स अभी तक हमारे जो वैज्ञानिक हैं या हमारे जो जियोग्राफर्स हैं उनके द्वारा अभी सटीक जानकारी इसके बारे में नहीं दी जा सकी है। अब हम जानते हैं इसके जो सबसे विशेष चीज़ें हैं जो इनके बारे में हमें पढ़ना है, वो है शीतोष्ण चक्रवात के जीवन चक्र के बारे में, यानी कि life cycle of temperate cyclones. तो किस तरह से इनका निर्माण होता है, आइए थोड़ा सा मैं हम लोग समझ लेते हैं। इनका जो लाइफ साइकिल होता है ये कुल मिलाकर छः चरणों में पूरा होता है, ठीक है। प्रथम स्टेज जिसे इनिशियल स्टेज कहते हैं और लास्ट स्टेज जिसे स्टेज ऑफ फ्रंटोलिसिस कहते हैं, ठीक है। मीन जहाँ पर इनका अवसान होता है, यानी कि इनकी मृत्यु हो जाती है। तो किस तरह से इनका निर्माण होता है इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए प्रारंभ में क्या होता है कि गर्म और हल्की वायुराशि, उसके अलावा ठंडी और भारी वायुराशि। मीन्स अगर हवा गर्म होती है तो वो हल्की होती है, मैंने आपको पहले बताया था। अगर हवा ठंडी है तो वो भारी होगी, ठीक है। तो वही बताया गया है कि गर्म और हल्की वायुराशि और ठंडी तथा भारी वायुराशि एक दूसरे के समानांतर प्रवाह करते हैं, एक दूसरे के देख रहे होंगे इस तरह से इस रीजन में और गर्म वाली इस रीजन में, इस तरह से दोनों एक दूसरे के समानांतर प्रवाह कर रहे हैं। तो जहाँ पर इनका हल्का सा मीटिंग पॉइंट होता है, यहाँ पर निर्माण होता है फ्रंट का। मैंने आपको ये भी बताया था फ्रंट का निर्माण कैसे होता है। और जो हवाएँ होती हैं इनका प्रवाह समदाब रेखाओं के समानांतर, मीन्स अगर यहाँ से कोई समदाब रेखा जा रही है तो इसी के समानांतर इनका मूवमेंट होता है, ठीक है। तो इसी के कारण यहाँ पर जो वाताग्र बनता है, मीन्स अगर सिंपली स्मूथली मूव कर रही हैं दोनों हवाएँ, तो यहाँ पर एक अस्थाई, ठीक है, यानी कि स्टेशनरी फ्रंट बनेगा। मीन्स ऐसा फ्रंट जो बहुत ज़्यादा मूव नहीं करेगा और बहुत ही स्मूथली वो टिका रहेगा, ठीक है। तो वही कहा गया है कि प्राथमिक अवस्था में ये चीज़ें होती हैं कि गर्म और हल्की वायुराशि, उसके अलावा ठंडी और भारी वायुराशि एक दूसरे के समानांतर प्रवाह करती हैं। इनका प्रवाह समदाब रेखाओं के समानांतर होता है। उसके अलावा इनसे अस्थायी वाताग्र यानी कि स्टेशनरी फ्रंट का निर्माण होता है। ये हुआ हमारा इनिशियल स्टेज यानी कि प्रथम अवस्था। द्वितीय स्टेज में क्या होता है, आइए इसके बारे में भी समझ लेते हैं। द्वितीय अवस्था में क्या होता है, द्वितीय अवस्था में गर्म तथा ठंडी वायु राशियों का एक दूसरे के क्षेत्र में बलात् प्रवेश होता है, यानी कि बलपूर्वक गर्म और ठंडी वायु राशियां एक दूसरे के क्षेत्र में प्रवेश करने लगती हैं। किस तरह से, ये देखिए, इस तरह से ये प्रवेश कर रही हैं एक दूसरे के घर में, यानी कि इस पे इफेक्ट पड़ता है कोरियोलिस फोर्स का, यानी कि जो बल हमारे लगते हैं उनके इफेक्ट के कारण में ये दोनों एक दूसरे की तरफ मूव करने लगती हैं। और जो ये यहाँ पर बीच में हमारा स्टेशनरी वाताग्र जनरेट हुआ था, स्टेशनरी फ्रंट जनरेट हुआ था, ये अब अस्थिर हो जाता है। मीन्स अब ये अस्थिर वाताग्र में बदल जाता है और इसमें लहरें यानी कि वेव फॉर्मेशन होने लगती हैं, इसीलिए इसे वेव लाइक फ्रंट या वेवी फ्रंट भी कहते हैं। ठीक है, देख रहे होंगे कि अभी तक ये एकदम स्मूथ था, अब इसमें थोड़ा सा वलन पड़ गया है, तो वलन के कारण इसमें वेव जनरेट हो गई हैं, तो इसे इसीलिए वेवी फ्रंट या वेव लाइक फ्रंट भी कहते हैं। ठीक, तो सेकंड स्टेज में क्या होता है कि दोनों एक दूसरे के रीजन में प्रवेश करना प्रारंभ हो गई हैं, यानी कि चक्रवात का निर्माण प्रारंभ हो चुका है। फिर फाइनली जो हमारी अब समदाब रेखाएँ होती थी, ठीक है, वो अब लगभग गोलाकार होने लगती हैं। यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि समदाब रेखाएँ जो हैं ये इस तरह से अब गोलाकार होना प्रारंभ हो गई हैं। अभी तक जो स्टेट थी वो धीरे धीरे गोलाकार और यहाँ पे हमारी शीतल हवा बह रही है। इस स्थिति में क्या होता है कि जो हमारा चक्रवात होता है उसका लगभग पूर्ण विकास हो जाता है, यानी कि फुली डेवलप्ड हो जाती है हमारी Cyclones. ठीक है, उसके कारण में जो हमारे वार्म एयर है यहाँ पर आती है, वो जो भारी हवा होती है या गर्म ठंडी वायुराश होती है उससे टकराने के बाद में गर्म वायु हमारी क्या होगी, ये ऊपर की तरफ मूव करेगी। ठीक है, ऊपर की तरफ ये मूव करेगी, ऊपर की तरफ मूव करेगी तो एडियाबैटिक ताप पतन दर से यानी कि एडियाबैटिक लैप्स रेट से ये ठंडी होंगी और ठंडी होने के बाद में इनका कंडेंसेशन होगा। कंडेंसेशन होने के बाद में क्या होता है, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड का फॉर्मेशन होता है, यानी कि कपासी मेघ का निर्माण होता है। कपासी मेघ के निर्माण के बाद में इससे वर्षा होती है। ठीक है, ये हमने बात कर ली थर्ड स्टेज यानी कि तृतीय अवस्था की। और इस अवस्था में जो वर्षा होती है वो बहुत ही देर तक होती है और लेकिन धीरे-धीरे होती है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं चतुर्थ स्टेज यानी कि फोर्थ स्टेज में क्या होता है। फोर्थ स्टेज में क्या हो रहा है अब, अब देखिए जो शीत वाताग्र है यानी कि जो हमारा कोल्ड फ्रंट है ये इंटर करने लगता है एकदम से पूरी तरीके से वार्म एयर। अब वार्म एयर अगर ऊपर अपलिफ्ट हो जाएगी तो वहाँ पर नीचे जो हमारा रीजन होगा वहाँ पर लो प्रेशर जोन क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि वहाँ से वार्म एयर अब मूव करने लगी है और वहाँ पर उष्ण वाताग्र यानी कि जो हमारा कोल्ड फ्रंट है वो उस रीजन में आने लगता है और धीरे धीरे ये क्या करता है कि जो हमारा उष्ण वृत्तांश है, ठीक है, इसको संकुचित करने लगता है, पूरी तरीके से ऐसे सिकोड़ने लगता है। जैसे आप लोग यहाँ देख रहे होंगे कि अब हॉट एयर ये पूरी तरीके से इसके अंदर समाप्त होने लगा है। तो वही कहा गया कि फोर्थ स्टेज में जो हमारे शीत वाताग्र यानी कि कोल्ड फ्रंट होते हैं ये हमारे उष्ण वृत्तांश को धीरे धीरे सिकोड़ने लगते हैं। ठीक है, ये होता है हमारा चतुर्थ स्टेज। फाइनली जाके जब हम पंचम अवस्था में पहुंचते हैं तो पांचवें अवस्था में आप लोग देखते होंगे फिफ्थ स्टेज में कि यहाँ पर ये हमारी जो समदाब रेखाएं ये पूरी तरीके से डेवलप हो चुकी हैं और यहाँ पर जो हमारा वार्म एयर है ये अब लगभग समाप्त हो चुका है। मीन्स इससे कहते हैं कि अब चक्रवात जो है उसका अवसान प्रारंभ, यानी कि वो मरने की अवस्था में पहुंच चुका है। उसके अलावा जो हमारे शीत वाताग्र होते हैं उनके द्वारा उष्ण वाताग्र का अभिलंबन किया जाता है। अभिलंघन का मतलब होता है ओवरटेक करना, ठीक है, ओवरटेकिंग को ही हम लोग अभिलंघन कहते हैं। तो अब इससे यह तात्पर्य है कि जो हमारा शीत वाताग्र है यानी कि कोल्ड फ्रंट है वो पूरी तरीके से नष्ट कर दे रहा है हमारे उष्ण वाताग्र को, ठीक है। तो वही चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं कि अब इनको ओवरटेक कर दे रही हैं, वार्म एयर एक बार फिर से अपना इस तरह से मूव करने लगती हैं और यहीं से प्रारंभ हो जाता है इस तरह के चक्रवात का अवसान, यानी कि वो समाप्त होना प्रारंभ हो जाती हैं। इससे हालांकि ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर एक फ्रंट का निर्माण होता है जब ये इसको ओवरटेक करती हैं, ठीक है। तो इसी फ्रंट को नाम दे देते हैं हम लोग ऑक्लूटेड फ्रंट। यहाँ पर देख रहे होंगे ये हमारा है ऑक्लूटेड यानी कि अधिवृष्ट वाताग्र, इसका निर्माण कहाँ पे हो रहा है, इस रीजन में, ठीक है। यानी कि अगर कभी आपसे पूछा जाए कि ऑक्लूटेड फ्रंट क्या होता है तो आप लोग बताएंगे कि जब शीत शीत वाताग्र के द्वारा या कोल्ड फ्रंट के द्वारा जब उष्ण वाताग्र को अभिलंघन कर दिया जाता है यानी कि ओवरटेक कर देती हैं तो उसके परिणाम स्वरूप निर्माण होता है अधिवृष्ट वाताग्र का, ठीक है, यानी कि ऑक्लूडेड फ्रंट का, ठीक। ये हुई हमारी पंचम स्टेज। अब अगर हम आखिरी की बात करें तो आखिरी में कुछ नहीं होता। आखिरी में आप लोग देख रहे होंगे समदाब रेखाएं यहाँ पर बची हुई हैं, जो हमारी कोल्ड एयर है इधर मूव कर रही है आराम से, और ये हमारी नीचे की तरफ वार्म एयर मूव कर रही है, और इस तरह से ये चक्रवात धीरे धीरे समाप्त हो जाती हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने फिलहाल आज पढ़ा चक्रवातों, चक्रवात क्या होता है उसके बारे में जाना। उसके अलावा Temperate Cyclones यानी कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात क्या होते हैं इनके बारे में हम लोगों ने पढ़ा। इसका जो अगला पार्ट होगा उसमें हम लोग पढ़ेंगे एंटी Cyclones यानी कि प्रति चक्रवात क्या होगा, वो काफ़ी छोटा वीडियो होगा। उसके बाद में हम लोग जानेंगे जो हमारे Tropical Cyclones हैं यानी कि हमारे उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं उनके बारे में, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई डाउट्स हो किसी भी वीडियो को लेकर के, कोई भी सवाल हो मन में, तो आप लोग बेहिचक कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जो चीज़ें आप लोग इसमें सीखिए उसको अच्छे से एनालाइज कीजिए और एनालाइज करने का प्रयास करिए। मैंने आपको बताया था जितना अच्छा आप लोग एनालाइज करेंगे या चीज़ों को जितनी अच्छा से कल्पना करेंगे उतनी ही ज्योग्राफी समझ में आएगी। आप लोगों ने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी के उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ एक बार।